हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक और स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है Prakash Steelage लिमिटेड। अगर हम यहाँ पर शेयर की बात करें तो पाँच रुपए का शेयर है, PENNY STOCK है ये, ठीक है ना। 97 करोड़ रुपीस का मार्केट कैप है। और जब भी मैं PENNY STOCK की बात करूं तो याद रखिएगा कि रिस्क इन्वॉल्व है, रिस्क इसमें बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और साथ में प्रॉफिट भी उसी तरीके से होता हुआ नजर आ सकता है, ठीक है ना। तो दोनों तरफ के यहाँ पर ऑप्शन आपके साथ में अवेलेबल रहेंगे। चीजें भागी तो आपके पैसे बनेंगे, चीजें गिरी तो भी आपके पैसे बनेंगे। तो इसलिए सबसे पहली बात, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को केवल सीखना है। और यहाँ पर हमारे channel I am small cap investor को SUBSCRIBE कर दीजिएगा, LIKE करिएगा, COMMENT करिएगा, SHARE यहाँ पर, ताकि इस तरीके की वीडियोस आपके सामने हम यहाँ पर शेयर करते रहे। इसके अलावा यहाँ पर ये आप देख सकते हैं वीडियोस बनाई जाती है, ओके, आप यहाँ पर से सीख सकते हैं इस, इस और बारीकियां सीखनी है आपको, स्टॉक मार्केट की बारीकियां सीखनी है कि कैसे और किस तरीके से यहाँ पर पैसे बनाए जाते हैं, तो आप यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर सकते हैं। Basics to advance technical research fundamental किस तरीके से यहाँ पर काम किया जाता है, ओके, वो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, सीख सकते हो। और क्यों, क्या, कैसे, किस लिए का जवाब यहाँ पर दिया जाता है। यहाँ पर किसी को केवल सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता कि डेढ़ दो लाख रुपए खर्च करो और सर्टिफिकेट दे दिया जाए, नॉलेज कुछ ना हो। यहाँ पर नॉलेज प्रोवाइड की जाती है और वो भी बीस हजार रुपए में। सर्टिफिकेट नहीं दिया जाएगा, केवल नॉलेज दी जाएगी। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। और एक बार कोर्स को करके देखिए, लाइफ चेंज हो जाएगी। WhatsApp group है, WhatsApp group में यहाँ पर आप जुड़ सकते हैं बारह सौ रुपये पर मंथ देके, ओके। यहाँ पर अपने स्टडी स्टॉक को यहाँ पर मैं पोस्ट करता रहता हूँ। एज वेल एज अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है तो इन्हीं नंबरों पे आप क्या कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में यहाँ पर मिलके काम कर सकते हो। और एक बार जब काम यहाँ पर करना शुरू करोगे ना आप, ठीक है, यहाँ पर बात करिए, तब आपको चीजें अपने आप ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी। इसके अलावा याद रखिएगा पोर्टफोलियो साइज में थोड़ा सा चार लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक करोड़ जितना बड़ा हो उतना अच्छा यहाँ पर माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं, Prakash Steelage लिमिटेड की बात करें तो यहाँ देखिए, manufacturing and exporter of stainless steel, welded pipes and tubes, as well as यहाँ देखिए बिजनेस ओनरशिप की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो प्रकाश ग्रुप है ना उसका ये एक पार्ट है, ओके। स्टेनलेस स्टील जैसे प्रोडक्ट ये बनाता हुआ नजर आता है। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपको यहाँ पर इनके प्रोडक्ट पता चल जाएगी जो स्टील के इस तरीके के प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर ये जो P S L has facility था लार्जर डायामीटर, ये जो वेल्डेड पाइप्स होते हैं, ओके, वो भी ये कंपनी बनाती हुई नजर आती है, ठीक है ना। इनकी एक बार वेबसाइट पर विजिट करके ना एक बार चीजों को देख लीजिए, समझ लीजिए, आपको यहाँ पर पूरा का पूरा एक आइडिया लग जाएगा कि Prakash Steelage लिमिटेड ये जो कंपनी है ये किस तरीके से काम कर रही है, क्या इनके क्लाइंट है, क्या इनका मोटो है, सब पता चल जाएगा। तो सबसे पहली बात, जैसे कि मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, सबसे ये एक छोटा सा शेयर है, अगर चला तो आसमान तक, और नहीं चला तो याद रखिएगा ज़्यादा कुछ नहीं आपका बिगाड़ेगा अगर आप रिस्क रिवॉर्ड रेशो को और रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करोगे तो। पी रेशो की बात करें तो पी रेशो यहाँ पर चार का है, इंडस्ट्री का पी बीस का है, तो सस्ता है, ठीक है, बट पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, सस्ता है तो ले लो, महंगा है तो बेच दो, ऐसा कुछ नहीं है। एज वेल एज देखें तो प्लेजिंग भी कुछ नहीं है, सेवन करोड़ सेवन रुपीज तक इसने हाई लगाया है, ठीक है, एक रुपए की फेस वैल्यू है, कोई डिविडेंड नहीं देता, बुक वैल्यू नेगेटिव है, इस चीज को भी याद रखना। और जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि ये जो शेयर है ये माइक्रो कैप शेयर है, ठीक है, PENNY STOCK है, तो पेनी की तरह ही इसे बिहेव करना, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखोगे 2011-12 में, 2010 में इसने बाईस रुपए का लेवल टच किया था, उसके बाद से लगातार गिर के ये 20 पैसे, 15 पैसे और 10 पैसे तक ये आता हुआ दिखाई दिया था। तो इस चीज को भी याद रखना कि जब भागेगा तो शायद अच्छा खासा भागे, और जब गिरेगा तो शायद आपके पैसे सारे के सारे आपके निकाल दे और आपको रोने के लिए छोड़ दे। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। बट पैसे भी ऐसी कंपनी में बनते हैं, to be very frank. As well as देखोगे कंपनी के नंबर्स तो आपको पता चलेगी कि लास्ट क्वार्टर के जो रिस्क के नंबर्स थे, ओके, और लगातार इसके जो नंबर्स है पिछले बारह क्वार्टर के लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, पॉजिटिव बात है। एज वेल एज बात करें कंपनी की, कभी नेगेटिव कभी पॉजिटिव रिजल्ट आते रहते हैं, ओके। एज वेल एज यहाँ पर देखोगे कंपनी का जो प्रॉफिट है just because of other income यहाँ पर ज्यादा दिखाई दे रहा है, अदरवाइज एक करोड़ दो करोड़ में ही ये कंपनी यहाँ पर खेलती हुई नजर आती है। ईयरली बेस पे बात करें तो ईयरली बेस पे यहाँ पर जो कंपनी ने स्टार्टिंग में परफॉर्मेंस दिखाई थी वो परफॉर्मेंस अब नहीं आ रही है, बट शायद आने वाले टाइम में आती हुई दिखाई दे सकती है। और ये जो प्रोडक्ट्स है ये इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स है, और भारत इंफ्रास्ट्रक्चर को में कितना इन्वेस्ट कर रहा है वो आपको सभी को पता ही है। आप न्यूज़ भी आए दिन सुनते होंगे कि यहाँ पर ये बन रहा है, यहाँ पर वो बन रहा है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पर अभी पॉजिटिव प्रदर्शन कर रही है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पर रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के रिजर्व्स नेगेटिव में है। एज वेल एज कंपनी की जो बोरोइंग है, ठीक है, वो यहाँ पर उनतीस करोड़ रुपए के आसपास की यहाँ पर बोरोइंग दिखाई देती है। और यहाँ पर हम बात करें कैश की तो कंपनी के पास केवल एक करोड़ अठारह लाख का ही यहाँ पर कैश पड़ा हुआ है। और यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि जो प्रमोटर्स है 48 से यहाँ पर 33.48 आ गए हैं। बट एक पॉजिटिव बात दिखाई देगी कि पिछले एक दो तीन क्वार्टर की अगर हम बात करें तो 33.09 से 33.48% के यहाँ पर शेयर बढ़ाते हुए नजर आया। एफ I D I जैसे छोटे शेयरों में नहीं होता क्योंकि उन्हें रिस्क, उनका पैसा बाहर का होता है तो बाहर के पैसे यहाँ पर ऐसे छोटे शेयरों में नहीं लगाया करते, अदरवाइज फंसने के चांसेस रहते हैं। खुद के पैसे एक बार लगा के ट्राई जरूर किया जा सकता है। यहाँ पर एक पॉजिटिव बात बताऊं तो यहाँ पर देखिए सितंबर में भी प्रमोटर्स ने 6.59 रुपीस के एवरेज प्राइस से 89,500 शेयर यहाँ पर बाइंग की है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे तो जून 2023 में भी यहाँ पर फिफ्टी सेवन 1500 शेयर यहाँ पर बाई हुए थे, मई में भी यहाँ पर बाई हुए थे, मार्च में भी यहाँ पर अच्छी खासी क्वांटिटी बाई हुई थी, दिसंबर में भी यहाँ पर बाइंग हुई थी। तो यहाँ पर अगर हम देखें जहाँ पर पहले लोग यहाँ पर प्रमोटर्स बेचते हुए नजर आ रहे थे, वो इस साल अच्छे खासी क्वांटिटी यहाँ पर बाइंग करते हुए नजर आ रहे हैं। तो शायद ये एक पॉजिटिव चीज यहाँ पर आपके लिए हो सकती है। अब बात करते हैं यहाँ पर आगे की, और शेयर यहाँ पर क्या कर सकता है, कितना रिस्क है, कितना रिवॉर्ड है, क्या हो सकता है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना, चीजों को सीखना है, सीखने के तरीके बता रखे हैं, वीडियोज है, कोर्स है। इस कोर्स को करने के बाद तो लाइफ चेंज होनी है, ट्रेडिंग स्टाइल चेंज होना है। WhatsApp group यहाँ पर है, एज वेल एज किसी को काम करना है तो इन नंबरों पे नोट कर सकता है। यहाँ पर देखें तो इसने अभी फिलहाल में नौ, आ, 2022 में ही नौ दस रुपए का लेवल यहाँ पर टच किया था। एक तेजी हुई, तेजी होने के बाद गिरावट हुई। तो सबसे पहली बात मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पर अब ऑपरेटर आ गए हैं। ऑपरेटर इसे अपर सर्किट लगाते हैं, ऑपरेटर यहाँ पर लोअर सर्किट लगाते हैं। और ये शेयर, अ, यहाँ पर आप देखोगे तो अभी फिलहाल की रेट में अच्छा नजर आता है, बट स्टॉप लॉस लगाए बिना काम मत करिएगा, क्योंकि कब यहाँ पर फंस जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक भी अगर ये जाता है तो आपको यहाँ पर पता चलेगी कि ये शेयर, अ, लगभग लगभग 25-30% के आसपास की अपसाइड तो ये दे रहा, देता हुआ नजर आ रहा है। और इसके अलावा जैसे ही ये शेयर इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर चलना शुरू होगा, ठीक है ना, तो टारगेट की बात करें तो ये जो टारगेट आपके निकल के आते हैं, ये टारगेट आपके निकल के आएंगे सीधे 9 रुपए के आसपास के। साथ में यहाँ पर reverse head and shoulder pattern भी बढ़ते हुए नजर आ रहा है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो थोड़ा वीकली चार्ट पे जाएंगे तो आपको पता, आपको पता ही है कभी ये शेयर यहाँ पर, अ, बाईस तेईस चौबीस रुपए पे हुआ करता था, और यहाँ से यहाँ तक अगर भागता है और आपको दिखा देता है इस तरीके का यहाँ पर परफॉर्मेंस, तो यहाँ पर आपके 300% तक के रिटर्न यहाँ पर बनते हुए नजर आ सकते हैं। तो यहाँ पर 300% के रिटर्न बन, बनाना ओके कोई मुश्किल बात नहीं है, बहुत सारे शेयर बनाते हैं, बट अगर कंपनी ने परफॉर्म करके दिखा दिया तो ये रिटर्न कोई बड़ी बात नहीं है। और अगर परफॉर्म नहीं किया और ऑपरेटर भगा रहे हैं तो ऐसी कंपनी में रहने का कोई फायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि आप एग्जिट भी नहीं कर पाओगे और आप यहाँ पर एंट्री भी नहीं कर पाओगे, और आपकी एंट्री ऐसी जगह पर होगी जहां पर एग्जिट है, और जहां आपका, अ, एग्जिट ऐसी जगह पर होगा जहां पर लोग एंट्री लेंगे। तो इस चीज को थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। तो चीजों को सीखना है, सीखोगे तो अच्छा रहेगा। नंबरों को नोट कर लीजिए, लाइक कमेंट शेयर करिए, चैनल को SBSCRIBE करिए, और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है। Thank you so much, God bless.